श्वी गनेशाए नमाह, अत्श्वी पद्म पुरानान तरगत, माग मास माहात्मिय, माग मास छटवा अध्याए, पूर्व समय में सत्यूप के उत्तम निशेद नामक नगर में हेमकुंदल नाम वाला कुबेर के सद्रिश धनी वैशी रहता था, जो कुलीन, अच्छे काम कर करने वाला देवता, अगनी और ब्रमान की पूजा करने वाला खेती का काम करता था, वह गो, भोडे, भेंसादी का पालन करता और दूद, दही, चाच, गोवर, घास, गुर, चीनी आधी अनेक वस्तु बेचा करता और उसने इस प्रकार बहुत साथ धनी कर्था कर लिया थ जब वह बुड़ा हो गया तो मृत्यू को निकट समझ कर उसने धर्म के कार्य करने प्रारंब कर दिये, भगवान विश्नु का मंदिर बनवाया कुआ, तालाब, बावरी, आम, पीपल आदी के व्रिक्ष तथा सुन्दर बाग बगीचे लगवाए, सूर्योदे से सूर्या प्रास तक वह दान करता गाव के चारों तरफ जलकी प्याव लगवाए, उसने सारे जन्म भर जितने पाप किये थे, उनका प्रायश्चित करता था, इस प्रकार उसके दो पुत्र उत्पन हुए जिनका नाम उसने कुंदल और विकुंदल रखा, जब दोनों लड़के वेश्यगामी वीना और बाजे लेकर वेश्याओं के साथ गाते फिरते थे, अच्छे सुन्दर वस्त्र पहन कर सुगंधित्ते लादी लगा कर, भांध और खुशामदियों से घिरे हुए हाथी की सवारी करते थे और सुन्दर घरों में रहते थे, इस प्रकार उपर अप्त होकर अत्यन दहकी हो गए, भाई, जन, सेवक, उपजीवी सब इनको छोड़कर चले गए, और राजा के भई से नगर को छोड़कर चोर तथा डाकूँ के साथ वन में रहने लगे और वहाँ अपने तीक्षन बानों से वन के पक्षी, हिरन आदी पुश तथा हिंसक जीवों को मार कर खाने लगे, एक समय इन में से एक परवत पर गया जिसको सिंग मार कर खा गया और दूसरा वन को गया जो काले सर्प के इसने से मर गया, तब यमराज के दूत उन दोनों को बांध कर यम के पास लाए और कहने लगे कि महराज इन दोनों पापियों के लिए क्या आ गया है इति श्वी पद्म पुरानांतर गत शश्टों ध्याय समापता